वेलो वाइस, वेल्गम बैक तो आवर चैनल, कॉंपेटिटिव अब, चलिए, आज देखते हैं हम लोग क्या पढ़ने वाले है, आज हम लोग प्रॉपिट इन लाउस ना को समस्करने वाले है, तो आज का टॉपिक है हमारा सक्सेशिव डिसकाउंट, तो चलिए, आज हम लोग जानें के पहले, सक्सेशिव डिसकाउंट आखिर होता क्या है, डिसकाउंट आप लोग जैसे पता है, किसी भी वस्तुपर अगर हम लोग, कोई छूट हम लोग को मिल रहा है, तो उसे हमनों डिस्का blowing कएता है और सकसिसिफ डिस्काउं बगत नोगतार compart werden आ छब पैसा पार तेने बाद यतना पैसे आप translate as प्लस ऐ प्लस एक सिट एक स्यल्पा प्लस एकفर्मूल टो dong में एक percentage को लिक देना फर्स डिसकाउंट वाला वाई में दूसरे percentage को निकल देना दूसरे discount वाला तो successive discount में हम लोगों मतलब कि इन डिसकाउंट में वो calculate करना पड़ता है net percentage of discount calculate करना पड़ता है तो चलिए हम भूमाल लेता है जैसे कि एक discount आपको X equal to 20% मिल रहा है दूसरे discount Y equal to 30% मिल रहा है चलिए माल निया गया तो आपको यहापर निकलना है net discount आपको कितना हो जाएगा total तो net discount कितना हो जाएगा तो net discount निकलने के लिए discount जैसे कि छूट होता है तो छूट को हम भी हमें से negative मिलेता है तो इस formula में X और Y का value हमें से negative रखना होगा आपको तो net discount कैसे निकलेगा minus 20 plus Y का value minus 30 है तो minus 30 plus minus 20 into minus 30 by 100 तो कितना हो जाएगा minus 50 और minus into minus plus हो जाता है तो इदर हो गिया 0 से 0 गया plus 6 तो that is equal to minus 44% मिल आपको 44% का discount मिल रहा है तो मालब net discount आपको हो जाएगा 44% तो मालब जितने भी जितने भी आपका वज़तु का price होगा उस पर आपको 44% का discount मिलेगा और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हम इसा यह negative और positive का आपको इतना याद नि रहेगा तो आपको direct में मैं बता दे रहा हूँ अगर आपको direct find करना है तो आप यह formula लगा सकते है x plus y minus x into y by 100 यह आप लगा सकते है किसलिए यह आप लगा सकते है direct discount find करने के लिए for finding for finding direct discount यह आप और इस लिए रहा हूँ no sign needed no sign needed मतलब कि यह आप आपको sign हो कोई जमिला नहीं होगा जैसे कि यही same position देखते हम लो x 20% discount दे रहा है फिर उसके बाद 30% दे रहा तो net discount आपके इतना हो जाएगा 20 plus 30 x plus y minus minus 20 into 30 by 100 तो 0 से 0 गया 0 से 0 गया it means 50 minus 6 equal to 44% का net discount आपको मिलने वाला है तो आई यह आप समझा रहा होगा चलिए इस पर कुछ question हम लोग करके देखता है और एक आपको मैं चीज बता देना चाहता हूँ जैसे कि फॉर्मूला जो है यह में से good percentage के लिए for good percentage only ठीक तो bad percentage के लिए अलग formula है इस formula से नहीं हो good percentage यानि कि 20% 30% 40% जिसमें कोई fraction या decimal नहीं हो तो पहलो कोशन हमारा है find the single equivalent discount of two successive discount of 10% and 15% तो इसका solution किया आजा है simple इस formula में पूट कर देना है तो आप या तो इस formula में पूट की जा चलिए मैं इस से करके दिखाता हूं 10% plus 15% minus 10 into 15 by 100 0 से 0 कट गिया 5 3 जा 15 5 2 जा 10 10 plus 15 25% minus 3 by 2 किना हो जाएगा 1.5% तो that is equal to किना हो जाएगा 23.5% answer चलि हमारा नेक्स्टोशन क्या है find the single equivalent discount of two successive discount of 40% and 30% चलिए इस formula में बस यह है कि इसमें आपको negative का यतना जमिदा नहीं लेगा आपको जाद बात कुछ नहीं रखना चलिए नेक्स्टोशन देखते है find the single equivalent discount of two successive discount of 35% and 32% चलिए इसको देखते है 35% plus 32% मैं हमें सब्सक्राइब फिफफर करता हूं कि इसमें कुछ मिला नहीं है आपका जो मनों आप हो कर सकता minus 35 into 32 by 100 चलिए 35 को 5 से cut कर देंगे 7 वार में तो 5 से 20 वार में 2 से 16, 2 से 10 मैंने 2 से इसले कट किया क्योंकि नीचे 10 होने पर उपर decimal फूट करने मां easy रहते है 35 32 किनन हो जाएगा 67% minus 7 into 16 हो था 112, 112 by 10 that is 67% minus 11.2% that is equal to किनन हो जाएगा 55.8% यह आपको net discount मिल रहा है तो आई होप आपको समझा रहा होगा चलिए आपके लिए कोशन ओमक है आपसे बन जाएगा बहुत easy है तो इसका answer मेड़े को comment में करके बताईए और चैनल को subscribe करना एक दम ना भूलिए चलिए कल मिलते हैं हम लोग bad percentage के ओपर discuss करेंगे topic और उसके लिए मैं आपको बहुत easy और बहुत अच्छा सगर issue method बताने वाला हूं जिससे साठी question solve हो जाएगा तो यह हो आपको class अच्छी लगए हो class अगर अच्छी लगए हो तो subscribe करना एक दम ना भूले चैनल और जीतना हो सकते share करें चलिए मिलते हैं next class thank you